नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब लोग? I hope दोस्तों सब बढ़िया होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में दो HDFC bank के क्रेडिट कार्ड को हम डिटेल से यहाँ पर कंपेयर करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, एक तो यहाँ पर HDFC Millennia credit card है जो कि काफ़ी फैंटास्टिक बेनिफिट्स के साथ हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है, और दूसरा यहाँ पर HDFC bank का स्विगी क्रेडिट कार्ड है जो कि HDFC bank ने रिसेंटली इसे अपग्रेड किया, तो यहाँ पर कंपेरिजन बनता है इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स का। और यहाँ पर काफ़ी सारी रिक्वेस्ट भी यहाँ पर आ रही थी कि इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स का कंपेरिजन हमें चाहिए। तो इस वीडियो में डिटेल से कंपेयर करने के बाद फाइनली हम कंक्लूड करेंगे कौन सा क्रेडिट कार्ड किसके लिए बेटर है या फिर दोनों में से किसी एक को आपको लेना है तो किसके साथ आपको जाना चाहिए। तो सारी Details इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स की ए टू जेड कंपेयर करने वाला इस वीडियो में, तो मेक श्योर वीडियो में जरूर वॉच करें। चैनल पे यार फर्स्ट टाइम आए Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों विदाउट एनी डिले चलते हैं इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स को डिटेल से यहाँ पर कंपेयर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ज्वाइनिंग फीस से स्टार्ट करते हैं। HDFC Millennia credit card की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको 1000 प्लस जीएसटी देके इस क्रेडिट कार्ड को लेना होता है। वहीं यहाँ पर HDFC Swiggy credit card की बात करें तो इसकी यहाँ पर फीस है only five hundred rupees plus GST। इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स के welcome benefits की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर HDFC Millennia credit card में जैसे ही आप फीस पे करके इस क्रेडिट कार्ड को लेते हैं, एक्टिवेट करवाते हैं, तो यहाँ पर आपको as welcome benefit one thousand reward points देखने को मिल जाते हैं millennia credit card में। वहीं यहाँ पर HDFC Swiggy credit card में दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री मंथ्स की स्विगी वन की यहाँ पर आपको मेंबरशिप फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती है। इस मेंबरशिप की worth up to twelve hundred rupees तक रहती है। और इसके साथ ही यहाँ पर आपको फ्री डिलीवरीज प्लस यहाँ पर इंस्टामार्ट और डाइन आउट जो कि स्विगी के प्लेटफॉर्म है, इन सब पे भी आपको काफ़ी अच्छे खासे बेनिफिट्स और ऑफर्स देखने को मिल जाते हैं swiggy HDFC credit card की हेल्प से। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम रिवॉर्ड पॉइंट्स या फिर कैशबैक वाले स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। HDFC Millennia credit card की बात करें तो ये आपको कहता है कि आपको फाइव परसेंट तक का यहाँ पर कैशबैक मिलेगा इन सभी मेजर ब्रांड्स पे। ब्रांड्स की बात करें तो उन्होंने जितने भी इंडिया में फेमस ब्रांड्स है या फिर मोस्ट ऑफ द पर्सन जो शॉपिंग करते हैं उन सभी ब्रांड्स को इन्होंने कवर कर लिया। Just like Amazon, Flipkart, Book My Show, Cult हो गया, Myntra, Sony Liv, Swiggy, Tata Cliq, Uber और जोमेटो, इन सभी प्लेटफॉर्म्स पे अगर आप शॉपिंग करते हो या फिर इनकी सर्विसेज को आप यूज़ करते हो तो आपको फाइव परसेंट का कैशबैक मिलेगा। ध्यान रहे दोस्तों, millennia credit card ने यहाँ पर स्विगी और जोमेटो दोनों प्लेटफॉर्म को यहाँ पर इन्होंने इंक्लूड कर लिया है। इन दोनों प्लेटफॉर्म्स की अगर आप सर्विसेज को यूज करोगे तो आपको फाइव परसेंट कैशबैक मिलेगा। इन सब के अलावा कहीं भी आप स्पेंड करोगे दोस्तों तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको वन परसेंट कैशबैक मिलने वाला है एक्सेप्ट फ्यूल। इसमें दोस्तों वन परसेंट वाले कैटेगरी में यहाँ पर इन्होंने E M I transactions plus wallet load भी यहाँ पर इंक्लूडेड किया है, यानी कि ई एम आई ट्रांजेक्शन्स और वॉलेट पे भी आपको वन परसेंट कैशबैक मिलने वाला है। दोस्तों इस क्रेडिट कार्ड की हेल्प से आप maximum two thousand cash points earn कर पाओगे पर स्टेटमेंट साइकिल। वहीं यहाँ पर HDFC Swiggy credit card की बात करें तो इस क्रेडिट कार्ड का कहना है कि अगर आप स्विगी ऐप की हेल्प से कोई भी फूड ऑर्डर वगैरह करते हो या फिर कोई भी सर्विसेज आप लेते हो स्विगी ऐप में तो यहाँ पर आपको अप टू टेन परसेंट तक का कैशबैक मिलेगा और मैक्सिमम आप फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ तक का कैशबैक ले पाओगे पर स्टेटमेंट साइकिल। स्विगी ऐप के अलावा कहीं भी आप ऑनलाइन स्पेंड करोगे तो डेफिनेटली आपको कैशबैक मिलेगा, वो भी फाइव परसेंट और पर स्टेटमेंट साइकिल मैक्सिमम इसमें भी आप पंद्रह सौ रुपये का कैशबैक अर्न कर पाओगे।
और इसके अलावा अगर आप ऑफलाइन वगैरह स्पेंड करते हो या फिर अदर किसी भी कैटेगरी पे स्पेंड करते हो तो डेफिनेटली इसमें भी आपको वन परसेंट कैशबैक देखने को मिल जाता है और मैक्सिमम पर स्टेटमेंट साइकिल फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक का कैशबैक इस वाली कैटेगरी में भी आप अवेल कर पाओगे। देखा रिसेंटली HDFC bank ने स्विगी क्रेडिट कार्ड में यहाँ पर अपग्रेडेशन किया है, तो वो क्या अपग्रेडेशन किया है वो क्विकली मैं आपको बता देता हूँ। पहले जो भी आपको कैशबैक मिलता था दोस्तों वो स्विगी वन के वॉलेट में जाके स्टोर हो जाता था और उसी कैशबैक को यहाँ पर आपको वापस से स्विगी वन के सर्विसेज यूज़ करने के लिए यूटिलाइज कर पाते थे। आप उस कैशबैक को कहीं और जगह इस्तेमाल नहीं कर सकते थे, ना ही अपने क्रेडिट स्टेटमेंट बिल में आप उन्हें यूटिलाइज कर सकते थे। लेकिन रिसेंटली इन्होंने चेंजेस कर दिया, आप जो भी कैशबैक अर्न करोगे आप अपने क्रेडिट स्टेटमेंट बिल में उसे ईजिली आप रिडीम कर पाओगे और इजीली उसे आप यूटिलाइज कर पाओगे। यहाँ पर कोई भी बाउंडेशन आपको नहीं मिलेगी HDFC Swiggy credit card में। अब बात कर लेते हैं जितने भी आपने यहाँ पर रिवॉर्ड पॉइंट्स अर्न करे हैं या फिर कैशबैक आपको मिला है दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में, तो आपको इनकी कितनी वैल्यू मिलेगी। तो सबसे पहले HDFC Millennia credit card की बात कर लेते हैं। यहाँ पर जो भी आपको कैशबैक मिलेगा वो कैश पॉइंट के फॉर्म में आपको मिलने वाला है और उस कैश पॉइंट्स की वैल्यू यहाँ पर एक कैश पॉइंट की value in the form of cashback अगर आप उसे लेना चाहते हो तो यहाँ पर वन रुपीज़ कंसिडर की जाएगी। अगर आप इनके प्रोडक्ट कैटलॉग के अगेंस्ट आप यूटिलाइज करना चाहते हो, यानी कि HDFC bank का एक पोर्टल है अलग से, वहाँ पर काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पर HDFC bank ने वहाँ पर लिस्ट कर रखे हैं। अगर आप अपने पॉइंट्स की हेल्प से वहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट आप परचेज करना चाहते हो तो वहाँ पर एक कैश पॉइंट की वैल्यू यहाँ पर आपको 30 पैसे देखने को मिल जाएगी। वही यहाँ पर फ्लाइट बुकिंग और होटल बुकिंग अगर आप करते हो स्मार्ट बाय प्लेटफॉर्म की हेल्प से तो अगेन यहाँ पर एक कैश पॉइंट की वैल्यू आपको 30 पैसे देखने को मिल जाएगी। Same as it is air mile के फॉर्म में भी अगर आप इन रिवॉर्ड पॉइंट्स को यूटिलाइज करना चाहते हो, यानी कि एयर माइल के फॉर्म में यहाँ पर आप इन्हें कन्वर्ट करना चाहते हो, तो यहाँ पर एक कैश पॉइंट की value point three zero air mile consider की जाएगी। वहीं यहाँ पर HDFC Swiggy credit card की बात करें तो यहाँ पर जो भी आपको कैशबैक मिलेगा स्विगी वन ऐप में वो स्टोर हो जाएगा और उस कैशबैक को अपने क्रेडिट स्टेटमेंट बिल में इजीली आप उसे रिडीम कर पाओगे, या फिर स्विगी वन ऐप में आप उन्हें यूटिलाइज करना चाहते हो तो डेफिनेटली आप उन्हें यूटिलाइज कर सकते हैं। HDFC Swiggy credit card में यहाँ पर कुछ कैटेगरीज को इन्होंने एक्सक्लूड किया है जिनमें कि आपको कैशबैक नहीं मिलेगा, जैसे लाइक यहाँ पर रेंट हो गया, यूटिलिटीज हो गया, fuel, insurance, EMI, jewellery, government spends हो गया, वॉलेट लोड हो गया और इसी टाइप के सिमिलर स्पेंड्स पे आपको यहाँ पर कैशबैक नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर माइलस्टोन बेनिफिट्स को कंपेयर कर लेते हैं। यहाँ पर HDFC Millennia credit card में दोस्तों डेफिनेटली आपको माइलस्टोन बेनिफिट मिलेगा। इस क्रेडिट कार्ड का कहना है कि अगर आप एक क्वार्टर में यानी कि थ्री मंथ्स में आप यहाँ पर एक लाख रुपए खर्च कर देते हो तो यहाँ पर आपको एक गिफ्ट वाउचर मिलेगा जिसकी worth up to one thousand rupees तक रहती है। वो यहाँ पर HDFC Swiggy credit card में ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है, यानी कि कोई भी आपको माइलस्टोन बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। इसके साथ ही लॉन्च बेनिफिट्स की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको लॉन्च बेनिफिट्स भी मिलेंगे HDFC Millennia credit card में। तो यहाँ पर दोस्तों मिलेनिया क्रेडिट कार्ड में आपको four domestic airport lounge access मिल जाते हैं पूरे साल भर में, यानी कि क्वार्टरली बेसिस पे आपको एक डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्च एक्सेस मिलेगा। लेकिन इन सभी लॉन्च एक्सेस को अवेल करने के लिए आपको क्वार्टरली बेसिस पे मिनिमम वन लाख रुपीज़ तक स्पेंड करना होगा, तभी ये बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। वैसे ये क्राइटेरिया थोड़ा सा टफ है, लेकिन अगर आप ज़्यादा स्पेंड करते हो तो इजीली इसे आप मीटअप कर सकते हो। वहीं H D F C Swiggy credit card की बात करें तो यहाँ पर कोई भी आपको इंटरनेशनल या फिर डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्च एक्सेस नहीं दिए जाते हैं। इसके साथ ही फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ भी आपको देखने को मिल जाता है मिलेनिया क्रेडिट कार्ड में, यानी कि one percent fuel surcharge waive off आपको मिलेगा। अगर आप 400 से 5000 के बीच में फ्यूल के लिए अमाउंट यूज़ करते हो तो डेफिनेटली आपको one percent fuel surcharge waive off मिल जाएगा। वहीं यहाँ पर H D F C Swiggy credit card की बात करें तो इसमें कोई भी फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ का क्राइटेरिया इन्होंने नहीं रखा है। लेकिन दोस्तों H D F C Swiggy credit card में आपको कुछ बोनस बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं, just like premium golf club access आपको देखने को मिल जाता है वर्ल्ड वाइड, यानी कि पूरे साल भर में आपको 12 गोल्फ लेसन्स देखने को मिल जाते हैं इस क्रेडिट कार्ड के हेल्प से। इसके साथ ही यहाँ पर फ्री स्टे एंड डाइन की फैसिलिटी भी आपको देखने को मिल जाती है। इसके साथ ही यहाँ पर अगोडा प्लेटफॉर्म से इस क्रेडिट कार्ड की हेल्प से अगर आप शॉपिंग वगैरह करते हो तो यहाँ पर आपको ट्वेल्व परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा इस क्रेडिट कार्ड के हेल्प से। इसके साथ ही यहाँ पर फॉरेक्स मार्कअप फीस की बात करें तो दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स यहाँ पर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस पे 3.5% चार्ज करते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा है। तो यहाँ पर इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के लिए दोनों क्रेडिट कार्ड्स को आपको नहीं लेना है। अगर आप कोई भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करोगे तो उस पर एडिशनल यहाँ पर चार्ज लगने वाला है 3.5% का। डाइनिंग बेनिफिट्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर H D F C Swiggy credit card में टोटली यहाँ पर आपको डाइनिंग बेनिफिट्स यानी कि फूड वगैरह पे काफ़ी अच्छे खासे ऑफर्स और डिस्काउंट्स देखने को मिल जाते हैं, वही कैशबैक भी मिलता है। वही यहाँ पर H D F C Millennia credit card की बात करें तो इसमें आपको डेफिनेटली ऑफ देखने को मिलेगा, वो भी ट्वेंटी परसेंट। इनके जितने भी पार्टनर रेस्टोरेंट्स हैं उन सब पे अगर आप फूड वगैरह एंजॉय करने जाते हो आपके डाइनिंग बिल्स पे आपको ट्वेंटी परसेंट तक का ऑफ देखने को मिल जाएगा और ये फैसिलिटी आपको स्विगी डाइन आउट की हेल्प से मिलने वाली है। दोस्तों इन दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स का यहाँ पर रिन्यूअल फी वेवर का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। H D F C Millennia credit card में अगर आप previous year only one lakh rupees तक स्पेंड करते हो तो नेक्स्ट ईयर जो वन थाउजेंड रुपीज़ फीस है वो टोटली यहाँ पर आपकी वेव ऑफ कर दी जाती है। वहीं यहाँ पर H D F C Swiggy credit card की बात करें तो आपको previous year minimum two lakh rupees तक स्पेंड करने होंगे, then next year आपको इसकी जो ज्वाइनिंग फीस है फाइव हंड्रेड रुपीज़ वो टोटली वेव ऑफ हो जाएगी, आपको कुछ भी नहीं पे करना होगा। तो यार दोस्तों फाइनली हम कंक्लूड करते हैं कौन सा क्रेडिट कार्ड किसके लिए बेस्ट है। अगर आप डेडिकेटेड फूड के लिए चाहते हो तो H D F C Swiggy credit card is best, क्योंकि यहाँ पर आपको स्विगी वन ऐप में काफ़ी अच्छे खासे बेनिफिट्स मिल जाते हैं। इसके अलावा किसी भी अदर ब्रांड पे आप ऑनलाइन खर्चा करोगे तो उस पर भी आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिलेगा और मैक्सिमम आप फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ तक का कैशबैक अर्न कर पाओगे। तो ये बेनिफिट आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा जो बोनस बेनिफिट्स हैं वो भी आपको स्विगी क्रेडिट कार्ड में देखने को मिल जाता है, जैसे लाइक गोल्फ एक्सेस हो गया, फ्री स्टे हो गया। इसके अलावा यहाँ पर अगोडा होटल्स पे भी आपको ट्वेल्व परसेंट तक का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। तो आपको अपने ऊपर इंप्लीमेंट करके देखना है कि यार आपके किस प्लेटफॉर्म पे ज़्यादा खर्चे रहते हैं, उस अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको चूज करना रहता है। मेरे हिसाब से आपको H D F C Millennia credit card की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने ऑलमोस्ट सारे इंडिया के जितने भी फेमस ब्रांड्स हैं उन सबको 5% कैशबैक वाली कैटेगरी में इंक्लूड कर लिया है, इंक्लूडिंग स्विगी वन, जो कि हम HDFC Swiggy credit card है वो डेडिकेटेड है स्विगी वन के लिए, तो यहाँ पर स्विगी वन को भी millennia credit card ने इंक्लूड कर लिया है। और इसके अलावा जो एडिशनल बेनिफिट्स है, लॉन्च बेनिफिट्स है, माइलस्टोन बेनिफिट्स है, वो सभी बेनिफिट्स भी आपको millennia credit card में देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे हिसाब से पाँच सौ रुपये आपकी ज़्यादा फीस लगने वाली है, लेकिन जो बेनिफिट्स है वो वाकई में आपको अल्टीमेट मिलने वाले हैं HDFC Millennia credit card में। अगर आप इसके लिए एलिजिबल हो, आपको ईजिली मिल जाता है, तो डेफिनेटली आपको इसके साथ जाना चाहिए। अगर आप स्पेसिफिकली फूड वाले एक्सपेंसेस ज़्यादा करते हो तो डेफिनेटली आप HDFC Swiggy credit card की तरफ जा सकते हैं। डिपेंड करता है आपके खर्चे किस किस टाइप्स के हैं, उस अकॉर्डिंग दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स फैंटास्टिक है, उन दोनों के साथ आप डेफिनेटली जा सकते हैं। सारी ए टू जेड चीज़ें दोस्तों इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स की मैंने इस वीडियो में शेयर कर दी है। तो वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर यार फर्स्ट टाइम आए Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में किसी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।